नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चिरंजीत राय और आप देख रहे हो technical chiru यूट्यूब चैनल। आप लोगों को पता ही है कि technical chiru यूट्यूब चैनल से N S D L paam I D के लिए ऑफर चल रही है और इस ऑफर में बहुत ही लो प्राइस में मैं आप लोगों को N S D L का ब्रांच आईडी प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिस ब्रांच आईडी की मदद से आप दो तरीके से PAN card बना सकते हो। एक तो वेब पोर्टल जो कंप्यूटर से आपको करना पड़ेगा और दूसरा है मोबाइल एप्लीकेशन। मोबाइल एप्लीकेशन से आप ई के वाई सी के माध्यम से, ओ टी पी और फिंगरप्रिंट के माध्यम से एक घंटे के अंदर ई PAN card जनरेट कर पाओगे। तो बहुत बढ़िया पोर्टल है भाई। और यहाँ पर जो एक बात है भाई, ब्रांच आईडी होने के बाद N S D L का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें आपका सेंटर का नेम शो होगा, ठीक है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आप लोगों को ये N S D L का जो ब्रांच आईडी है, मतलब N S D L का जो पैम पोर्टल है, जो वेब पोर्टल है, उसमें अगर PAN card एप्लीकेशन करोगे तो कैसे अकाउंट एक्नॉलेजमेंट स्लिप आएगा और अकाउंट एक्नॉलेजमेंट स्लिप में क्या रहेगा, और मोबाइल एप्लीकेशन से अगर PAN card एप्लीकेशन करते हो तो कैसे अकाउंट एक्नॉलेजमेंट स्लिप आएगा, वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। और दोस्तों बहुत सारे लोग फ्रॉड हो चुके हैं, मतलब ब्रांच आईडी लेने के लिए कांटेक्ट किए थे किसी को, उसने उनको सब ब्रांच आईडी दे दिया। तो सब ब्रांच आईडी लेने के बाद वो अगर PAN card एप्लीकेशन करते हैं तो उसको कैसे अकाउंट एक्नॉलेजमेंट स्लिप या कोई टोकन मिलता है, तो उस क्या है कैसे है, सारे कुछ डिटेल से मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आपको मैं इतना ही रिक्वेस्ट करूंगा भाई, आप वीडियो को पूरा देखो। अगर आप फ्रॉड नहीं होना चाहते हो, अगर आप प्रॉपर नॉलेज लेना चाहते हो तो जरूर इस वीडियो को देखो और इंफॉर्मेशन को पता कर लो, तभी भाई आप जान जाओगे कि भाई sub branch I D branch I D में कैसे हम उसका डिफरेंस करें, कैसे हम पता करें, तो क्लियर हो जाओगे भाई। तो सबसे पहले आप वीडियो को देख लो।
दोस्तों सबसे पहले जो रिसीव मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो है N S D L का जो लॉगिन मैनेजर, मतलब वेब पोर्टल जो कंप्यूटर से करना पड़ता है, उसके बाद आपको अकाउंटमेंट स्लिप मिलता है, वो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। तो और इसमें क्या क्या रहते हैं सारी कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा मैं। तो मैं यहाँ पर जूम कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर अकाउंटमेंट नंबर दिया हुआ है, ये पंद्रह अंकों का एक अकाउंटमेंट नंबर रहते हैं। अब अगर N S D L से करते हो तो आपको पता ही होंगे। तो पहले जो पांच अक्षर रहते हैं ये आपका ब्रांच कोड है, देखिए nine six four nine five. तो यहाँ पर नीचे देखिए branch I D five nine six four five four nine five, तो देखिए सेम है दोस्तों। और यहाँ पर एप्लीकेंट का name, name on card, कार्ड में कैसे नाम रखेगा, फादर्स नेम, मदर्स नेम नहीं रखता है, फादर्स नेम दोगे तो मदर नेम नहीं रखता है, date of birth, mobile number, email I D, proof of identity, सारी कुछ मैं आधार कार्ड दिया है। और ये एप्लीकेशन चौदह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में किया था। और नीचे देखिए दोस्तों, on behalf of N S D L e governance infrastructure limited PAN centre manage by N S D L, उसके नीचे देखिए ब्रांच आईडी, जिसका ये है ना उसका ही ब्रांच आईडी है। और देखिए company जो है स्टील सिटी सिक्योरिटी लिमिटेड, नीचे नेम दिया हुआ है सेंटर का, सेंटर का नेम है शहीदुल ऑनलाइन सेंटर, एड्रेस भी है, सारी कुछ दिया हुआ है भाई। मैंने पहले बताया था, मेरे से एक शहीदुल भाई लिया था जिसका घर है बीरभूम में, तो उनका ही है भाई ये रिसिप्ट, उन्होंने PAN card बनवाए थे। तो उसके बाद देखिए ऐसे रहते हैं, अगर आप अपने खुद के नाम पर लेते हो तो आपका यहाँ पर सारे कुछ डिटेल्स शो कराएगा, ब्रांच आईडी शो कराएगा, सेंटर का एड्रेस शो कराएगा, आपके सामने ही सारी कुछ है भाई, आप देख सकते हो। नीचे देखिए एप्लीकेंट कॉपी, ऊपर में copy to be keep with application, मतलब जो एप्लीकेशन करेंगे मतलब हार्ड कॉपी जो रहेगा उसके साथ ये रहेगा, और नीचे वाला जो है वो आपको कस्टमर को देना पड़ेगा। मतलब यहाँ पर एप्लीकेंट कॉपी लिखा हुआ है, ये नीचे वाला ऑप्शन यहाँ पर दो है, देखिए ऊपर नीचे, नीचे वाला ये कस्टमर को आप दे सकते हो। तो ये गया भाई पैम पोर्टल के बाद। पैम पोर्टल के पैम पोर्टल से आप अगर आप अकाउंट में स्लिप निकालते हो कैसे दिखता है और यहाँ पे क्या रहते हैं मैं बता दिया। अभी मैं आपको दिखाऊंगा जो मोबाइल एप्लीकेशन से PAN card की एप्लीकेशन होता है ई के वाई सी के थ्रू, उसमें अकाउंट में स्लिप कैसे दिखता है भाई। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने ही है, देखिए अकाउंट रिसिप्ट, यहाँ पर भी पंद्रह अंकों का अकाउंट नंबर रहते हैं और name, applicant name, father's name, date of birth, mobile number सारे कुछ रहते ही है दोस्तों। नीचे देखिए जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, on behalf of N S D L e governance infrastructure limited PAN centre manage by N S D L, same to same लिखा हुआ है भाई। ब्रांच जो लॉगिन मैनेजर से किया है वो भी सेम है और जो मोबाइल ऐप से किया है सेम है भाई। नीचे देखिए ब्रांच आईडी, ब्रांच आईडी मैं आपको ऊपर में दिखाता हूँ दोस्तों, सेम है nine six six four one, तो यहाँ पर सेम है नहीं कि देखिए nine six six four one same है भाई। नीचे सेंटर का एड्रेस दिया हुआ है। तो ये भी मेरा एक रिटेलर का है जो मेरे से ब्रांच आईडी लिए थे, उनका आ, ये रिसीव है, उन्होंने PAN card एप्लीकेशन किया था मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू और ऐसे कुछ रिसीव आया है। तो दोस्तों आप लोगों के सामने ही है, अगर खुद के नाम पर लोगे तो खुद का एड्रेस भी यहाँ पर आ जाएगा, ब्रांच कोड भी आ जाएगा, ठीक है। अगर भाई सब आईडी यूज करोगे तो कैसे होगा वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ अभी। तो आपके सामने ही देखिए यहाँ पर है सब आईडी वाला रिसीव। तो सब आईडी वाला रिसीव देखिए तो एक्नॉलेजमेंट देखिए यहाँ पर to, token of PAN application, मतलब अगर आप सब आईडी लेते हो तो आपको सबसे पहले टोकन नंबर देगा, आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर नहीं देगा भाई, ध्यान से देखो। उसके बाद यहाँ पर टोकन नंबर दे देगा, उसके बाद नेम रहेगा किसका किया है, father's name, date of birth, mobile number, email I D रहेगा। और नीचे देखिए क्या लिखा है, सही से देखिए, on behalf of office Seva service centre, मतलब ये जो ऑफिस सेवा है ना इसका नाम पर ही ब्रांच आईडी, ठीक है। और इसको सब ब्रांच आईडी दिया हुआ है। ब्रांच आईडी देखिए, सब ब्रांच का आईडी कैसे होता है। और जो लिया है इनका नाम है कि शाहीनूर इस्लाम। तो ये भाई इनसे ऑफिस सेवा से लिया था सब आईडी, पैसे देकर लिया है भाई, ऐसे नहीं लिया है, मुझे फोन किया था। उसके बाद देखिए उनको क्या आईडी दी, सब आईडी दिया है। और इनको PAN card एप्लीकेशन करने के बाद तीन चार दिन लग जाता है ई PAN card मिलने में, और मोबाइल ऐप में भी काम नहीं कर पाते भाई। और इनको यहाँ पर कोई कमीशन भी नहीं मिलता है भाई। देखो कितना लॉस, कितना लॉस है भाई। तो ऐसे आईडी लेने का क्या फायदा भाई, बोलो मुझे। अगर आप ब्रांच आईडी लोगे तो आपका यहाँ पर नाम रहेगा, आपका ब्रांच आईडी रहेगा। तो ऊपर में देखिए उन भाइयों का ही देखिए यहाँ पर देखिए जो मेन ब्रांच आईडी लिए है वो नीचे एक भाई का है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है भाई, देखो ब्रांच आईडी लोगे तो ऐसे लिखा on behalf of N S D L e governance infrastructure limited, ठीक है। यहाँ पर ऐसे लिखा रहेगा, जो भी company से लिए हो भाई ऐसे लिखा रहेगा। अगर सब आईडी लिए हो तो ऐसे लिखा रहेगा भाई। तो सब आईडी लेने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि आपको यहाँ पर कोई कमीशन भी नहीं मिल रहा है, कोई फायदा भी नहीं हो रहा है भाई। डायरेक्ट आप अकाउंट में स्लिप ही नहीं निकल पा रहे हो, आप दूसरे के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है। फिर से वही वाली बात भाई, थर्ड पार्टी पोर्टल वाला बात, तो क्यों लेंगे भाई ये। थोड़ी सी पैसे इन्वेस्टमेंट करके अपने नाम पर ब्रांच आईडी बना लो भाई, आप खुद सारे कुछ काम कर पाओगे, दूसरे के ऊपर क्यों डिपेंड करना भाई, ठीक है। यही बात है। तो यही दिखाने के लिए ये वीडियो मैं बनाया है। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा आपके दोस्तों में शेयर कर दो, क्योंकि भाई देखो ऑनलाइन मार्केट में आप भाई बहुत ज़्यादा फ्रॉड हो रही है, लोगों को पता ही नहीं है भाई वो क्या ले रही है, उनको बाद में पता चलता है, लेने के बाद ही पता चलता है भाई। इसीलिए भाई आप लोग शेयर करो, ठीक है, क्योंकि लोगों को ये इन्फॉर्मेशन के बारे में पता चल जाए, उसके बाद लोग जागरूक हो जाए और चीट होने से बचे। तो यही मेरे मकसद है भाई। तो दोस्तों अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे मेरा न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो फिर मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।